Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आया हूं, देखिए बात करेंगे एक स्टॉक की 1950 से गिरकर 460 के लेवल तक पहुंच गया। अब थोड़ा सा पॉजिटिविटी, लेकिन इतनी बड़ी गिरावट अगर आपके किसी स्टॉक में देखने को मिले तो आप कहोगे यार आप क्या करें, कौन सा स्टॉक है, डिटेल में समझते हैं। आगे सीधे आपको लेके चलूंगा प्राइस एक्शन सीरीज पे। प्राइस एक्शन सीरीज इसीलिए आपको कहते हैं प्रैक्टिस जरूर करना है। स्टॉक्स आपके दिमाग में आएंगे, समझ में आएंगे, प्रैक्टिस जब आप करोगे तो पूरी की पूरी अंडरस्टैंडिंग मार्केट की आपको समझ में आएगी यार किस तरीके से सिचुएशन आपके पास है, नहीं है, कंट्रोल में है, लॉस बुक करना है, नहीं है, आ, बिल्कुल Risk Management के बारे में चीजें आपको समझ में आएंगी। स्टॉक आज इसकी चर्चा करेंगे वो है बारबेक्यू नेशन। आप जरा देखोगे पिछले तीन साल के अंदर जबरदस्त तरीके से रेवेन्यू आपको देखने को मिल रहा है, जबरदस्त तरीके से खर्चा आपको देखने को मिल रहा है, लेकिन मेजरली कंपनी ने लॉस ही लॉस दिखाया है। आपने देखा होगा पेटीएम का शेयर बारबेक्यू नेशन गिर के कहां पहुंच चुका है, देखिए जबरदस्त मैं कहूंगा गिरावट बारबेक्यू नेशन में। अब जरा चार्ट को देखेंगे फिर आप समझ पाओगे बारबेक्यू नेशन। बारबेक्यू नेशन जानते होंगे वो लोग जो कि बाहर खाने का जिनको शौक है। ये वीकली चार्ट है, मार्केट में ये स्टॉक आया, उसके बाद जबरदस्त तेजी देखने को मिली और ये देखिए, इसीलिए आपको हम बार-बार कहते हैं आसमानों पे अगर खरीदोगे तो खतरा बहुत ज्यादा होता है और जल्दी से निकल नहीं पाओगे, Risk Management नहीं है तो आप देखिए ये स्टॉक कितनी बड़ी गिरावट यहाँ पे देखने को मिली। लोअर हाई लोअर लो की सीरीज चलती रही और हम आसमान से वापस जमीन पे आ गिरे, यानी कि जहां से शुरुआत की थी वहीं आ पहुंचे। मैं जहां से शुरुआत क्यों कह रहा हूं, क्योंकि बारबेक्यू नेशन जब मार्केट में आया था तो इसका फाइनल इशू प्राइस था 500 और ओपन हुआ था 492 पे। अगर आप इस स्टॉक को देखो बारबेक्यू नेशन को किस लेवल तक गया, 460 के आसपास तक ये गया। यानी कि अभी अगर मैं इस प्राइस जोन की बात करूं तो आईपीओ में जो इस कंपनी ने कहा था भाई मेरा जो प्राइस है और ये फिर से वही प्राइस है। वीकली चार्ट आप देख रहे हो बारबेक्यू नेशन का, और बारबेक्यू नेशन ने मोमेंटम कब खोया था क्लियरली देख सकते हो, उसके बाद मोमेंटम आया ही नहीं। देखिए ये प्राइस है ऑलमोस्ट 1300 के आसपास का, यहाँ पे बारबेक्यू नेशन ने मोमेंटम खो दिया था और उसके बाद लोअर हाई लोअर लो की सीरीज यहाँ पे बनती जा रही है। जरा सोचिए उन लोगों का जिन्होंने इस लेवल पे 1700, 1800, 1900 के लेवल पे खरीदा होगा विदाउट एनी Risk Management, तो वो अपने आप को कितने लॉस में महसूस कर रहे होंगे। अगर मैं लॉस को देखूं बिल्कुल पीक से इसका तो कितना परसेंट गिरावट यहां से आ चुकी है। अगर बॉटम को देखूं तो 76% की गिरावट और करंट प्राइस को देखूं तो 70% की गिरावट ये है, 70% की गिरावट। तो मार्केट में सब कुछ जब अच्छा चल रहा होता है तो ऐसे स्टॉक्स भी होते हैं जो बिल्कुल आसमानों से जमीन पे आ जाते हैं। तो हमेशा ध्यान रखें, इसलिए मैं आपको बार-बार कहता हूं कि Risk Management is very important market, यहाँ पे कोई गारंटी नहीं है, इसीलिए डायनेमिक नेचर ऑफ मार्केट जो है वो आपकी गारंटी, यहाँ पे बिल्कुल भी कोई गारंटी नहीं है, इसको समझ लें और बिल्कुल अपने माइंड में सेट कर लें। That's why Risk Management is important. Why Risk Management is important, इसकी हम बार-बार बात करते हैं। ये देखिए लेकिन आज स्टॉक की चर्चा हमें दो चीजें सिखाएगी। एक तो भाई देखिए लोअर हाई लोअर लो की सीरीज किस तरीके से आई, और दूसरी एक और चीज सिखाएगी यहाँ पे। जैसा मैंने आपको कहा ये स्टॉक अपने आईपीओ के प्राइस के रेंज में है अभी के टाइम पे, लेकिन अगर मैं यहाँ पे टू पॉइंट सिस्टम की बात करूं, point number one, point number two, you can see divergence clearly, देख रहे हो। तो अब तक जो हुआ सो हुआ, क्या पॉजिटिविटी दिख सकती है? तो अभी तो हमारे पास डाइवर्जेंस है। डाइवर्जेंस के बाद आईपीओ मार्केट में ऐसी होता है, स्टार्टिंग में शेयर आसमान पे जाता है फिर जमीन पे आ जाता है, लेकिन आईपीओ मार्केट के बाद लेकिन डाइवर्जेंस जब हमें देखने को मिलता है तो एक पॉजिटिविटी की उम्मीद होती है। लेकिन स्टॉक में एंट्री तब तक नहीं जब तक मोमेंटम नहीं, क्योंकि अभी हमारे पास क्या नहीं है, मोमेंटम नहीं है। दो पॉइंट तो हमें मिल गए लेकिन मोमेंटम नहीं है। लेकिन याद रखें ये प्राइस 560 का है, मोमेंटम अभी भी नहीं है। तो जैसे ही अगर ये गियर शिफ्ट करेगा, पॉजिटिविटी दिखाएगा, तो मोमेंटम भी आएगा, मोमेंटम भी आएगा। एंट्री मोमेंटम से पहले करनी ही नहीं बिल्कुल। अगर जड़ पे भी है स्टॉक कोई दिक्कत वाली बात नहीं, साइकिल भी स्टार्ट होगी, अभी साइकिल भी स्टार्टेड नहीं है। दूसरा पॉइंट जरूर हमें मिल गया, लेकिन ना पॉजिटिव साइकिल है ना मोमेंटम है वीकली चार्ट पे। तो अब जरा सोचिए कि यहां से किस तरीके से गिरा और वापसी में अगर मैं यहां पे कहूं ऑलमोस्ट 600 के लेवल से ये कितना परसेंट है, देखिए यहां पे जाके तो मात्र मात्र क्या देखिए 200 परसेंट। गिरते टाइम तो आपको लग रहा होगा कम परसेंट है, लेकिन अब देखिए 200 परसेंट का मूव है, है कि नहीं है? तो क्या बारबेक्यू नेशन अपनी नई जर्नी स्टार्ट कर पाएगा? तो बात करेंगे इसकी मोमेंटम के बाद, लेकिन अगर स्टार्ट कर पाएगा तो ये देखिए ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट पड़ाव, मैं कहूंगा इनको पड़ाव इंपॉर्टेंट। तो अगर जर्नी स्टार्ट कर पाए, कर पाएगा तो ये पड़ाव हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस तरीके से प्रोसेस बनता हुआ देखने को मिल सकता है, लेकिन तब जब मोमेंटम आ पाएगा। अभी हमारे पास मोमेंटम नहीं है, जड़ पे हम जरूर हैं, लेकिन जड़ पे ये मतलब नहीं है कि बिना मोमेंटम के सवार हो जाए। इसलिए हमारे, हम आपको बार-बार यही बेसिक्स के ऊपर काम करते हैं कि मोमेंटम, लेकिन जब मोमेंटम होता है तो प्रोबेबिलिटी आपकी डायरेक्शन में जाने की अच्छी हो जाती है। दूसरा अगेन फिर गारंटी नहीं है और लो रिस्क होता है। अगर प्लान फेल हो जाए, अगेंस्ट चली जाए चीजें, तो आपके पास Risk Management होता है, तो वो इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो टू पॉइंट सिस्टम का ये बहुत ही बेसिक सी चीज हमने आपको बताई, और टू पॉइंट सिस्टम के बारे में और डिटेल में आपको समझना है तो आपको बहुत अच्छे से टू पॉइंट सिस्टम समझा रखा है प्राइस एक्शन सीरीज में। आप इसको देखें, समझें, सीखें, साथ में M sixty machine gun correction को समझें, क्लीन साइकिल्स को समझें, और उसके अलावा regular exercise, reversal example, how to filter stock. बहुत लोगों को यार यही होता है कैसे स्टॉक्स को समझे कि वो रडार में आएंगे, हाउ टू स्कैन स्टॉक्स। हम आपको बार-बार कहते हैं यार प्रैक्टिस कीजिए, प्रैक्टिस करोगे तो आपको चीजें समझ में आएंगी। और बारबेक्यू नेशन एक ऐसा स्टॉक है जो अभी नजर में आया इसकी गिरावट की वजह से, इसकी डाइवर्जेंस की वजह से, इसके टू पॉइंट सिस्टम में फिट होने की वजह से ये रडार में आया। तो ऐसे स्टॉक्स को हम रडार में रखते हैं जहां पे हमें टू पॉइंट सिस्टम का डाइवर्जेंस देखने को मिलता है, लेकिन एंट्री की अपॉर्चुनिटी तभी होती है जब मोमेंटम आता है। अगर no momentum means no entry.
लो रिस्क अपॉर्चुनिटी बिल्कुल जड़ पे, आसमानों पे खतरा होता है। ये बारबेक्यू नेशन ने आपको बताया थोड़ी देर पहले, एक और स्टॉक की हमने चर्चा करी थी। और हमेशा ध्यान रखें, पीक पे जब आप एंट्री करते हो there is a high probability and high risk zone. इसका ये मतलब नहीं है और ऊपर नहीं जा सकता, जा सकता है, ये और ऊपर जा सकता है, 10 गुना 15 गुना हो सकता है, but what about the risk, what about the odds in your favour, वो कम हो जाते हैं, वो ऑड्स इन योर फेवर कम हो जाते हैं। तो आप ऐसी सिचुएशन भी देखते हो। अगेन Why Risk Management, मान लो आपने पॉजिटिविटी देख के यहाँ पे एंट्री ले ली with a stop loss of this, and अगर आप यहाँ पे निकल गए होंगे इस लॉस के साथ, तो you can see, you can see कि भाई कितना बड़ा आपने ये जो फॉल है वो अवॉइड किया, बल्कि इवन टाइम कितना सेव किया। जो भी कैपिटल आपकी बची इस टाइम पे देखिए आपने टाइम भी सेव किया, इस फॉल को भी अवॉइड किया। तो एक चीज से आपने कई सारी चीजें आपने सीखी बारबेक्यू नेशंस। तो हमेशा ध्यान रखना है, Risk Management को फॉलो करना है, प्लान को फॉलो करना है, और हमेशा अगर आपको अपॉर्चुनिटी दिख रही है तो Risk Management, low risk opportunities के ऊपर ध्यान देके और बिल्कुल हाई रिस्क जहां पे प्रोबेबिलिटी कम है, ऑड्स आपके डायरेक्शन में जाने के कम है, वैसी सिचुएशन को अवॉइड करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्यों? Why? Because stock market is dynamic, because यहाँ पे बहुत बड़ा रिस्क है, हाई रिस्क है, तो हमें रिस्क को हमेशा मैनेज करके चलना है। वाइंड अप करता हूं वीडियो को और यही उम्मीद करूंगा कि आप प्रैक्टिस जरूर करते होंगे। अगर आप कमेंट कर कीजिए प्रैक्टिस करते हो तो यस आई डू ये लिखिए, यस आई डू, एंड फिलहाल के लिए थैंक यू।